Hello everyone, welcome to my channel. You are watching English Study. Hey everyone, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है Translation. आज हम एक इंटरेस्टिंग hindi story को English में ट्रांसलेट करेंगे, सो स्टे ट्यून्ड। एक बार एक सेठ की हवेली में चोर आ गए और कीमती सामान पर हाथ साफ कर गए। सेठ को शक था कि उस चोरी में उसके घर के नौकरों का ही हाथ है, लेकिन इसके बाद भी किसी ने अपना अपराध नहीं माना। तब वह सेठ अपने मित्र बीरबल के पास जा पहुंचा और उन्हें सारी बात कह सुनाई। उसकी बात सुनकर बीरबल सोच में पड़ गए। फिर उन्होंने चोर को खोज निकालने के लिए एक योजना बनाई। वह सेठ के साथ उसके घर जा पहुंचा और सभी नौकरों को एक स्थान पर बुला लिया। फिर वे तेज आवाज़ में उनसे बोले, मुझे तो तुम लोग जानते ही हो, किसी भी अपराधी को मैं कभी नहीं बख्शता हूँ। पिछली रात तुम्हारे मालिक की हवेली में डकैती पड़ी थी। उनका विश्वास है कि डकैती में तुम में से ही किसी का हाथ है। तुम में से जो भी गुनाहगार है वह खुद बाहर आ जाए। लेकिन कोई भी नौकर आगे नहीं आया। तब बीरबल बोले, कोई बात नहीं, मेरे पास असल चोर को खोज निकालने का एक रास्ता है। ये कहते हुए वे सभी नौकरों के हाथ में एक एक लकड़ी थमा कर बोले, ये लकड़ियाँ कोई साधारण वस्तु नहीं है, बल्कि इनमें जादुई क्षमता है। इन सभी लकड़ियों की लंबाई बराबर है, लेकिन कल सुबह तक चोर की लकड़ी को छोड़कर हर लकड़ी की लंबाई अपने आप दो इंच कम हो जाएगी। कल मैं फिर आकर तुम सबकी लकड़ियाँ जांचूंगा। जिसकी लकड़ी छोटी नहीं मिली वह खुद ब खुद चोर साबित हो जाएगा। अब तुम लोग जा सकते हो। उस रात सभी बेकसूर नौकर तो चैन की नींद सोए, लेकिन चोर नौकर की नींद हवा हो गई थी। उसने इस मुसीबत से बचने का एक रास्ता खोजा। उसने लकड़ी को दो इंच काट दिया। अगले दिन वह उस लकड़ी को लेकर सेठ के घर जा पहुंचा। अब उसे पकड़े जाने की कोई चिंता नहीं थी। तब तक बाकी नौकर भी पहुंच चुके थे। ठीक नौ बजे बीरबल वहां गए। उन्होंने सभी नौकरों को अपनी लकड़ियों का निरीक्षण कराने का हुक्म दिया। बाकी नौकरों की लकड़ियां तो पिछले दिन जैसी ही थीं, लेकिन चोर की लकड़ी दो इंच छोटी हो गई थी। उन्होंने उसी नौकर को पंक्ति से बाहर खींच निकाला और सेठ से बोले, मित्र, यही है चोर, अब तुम इसे जो चाहो सजा दो। अब जो हमारा पहला Sentence है वो है, एक बार एक सेठ की हवेली में चोर आए और कीमती सामान पर हाथ साफ कर गए।
एक बार एक बार को हम English में कहेंगे वंस। वंस सेठ की हवेली में चोर आ गए। तो यहाँ पर जो सब्जेक्ट है वो है चोर। Thieves came to a Seth's mansion. ये Sentence है हमारा पास्ट इंडेफिनिट से, एक सेठ की हवेली में चोर आ गए। Thieves came to a Seth's mansion. आना यानी कम, और यहाँ पर हम लगाएंगे Verb की सेकंड फॉर्म। और कीमती सामान पर हाथ साफ कर गए। And clean hands on valuables. Clean hands मतलब हाथ साफ कर गए ऑन वैल्यूएबल्स, कीमती सामानों पर। वैल्यूएबल्स का मतलब है यहाँ पर जो भी कीमती सामान था वो। Once thieves came to a Seth's mansion and cleaned hands on valuables. सेठ को शक था। सेठ सस्पेक्टेड। आप सेठ को English में सेठ भी कह सकते हैं या फिर मर्चेंट भी कह सकते हैं, ठीक है। और सस्पेक्ट यानी शक करना, क्योंकि ये Sentence है हमारा पास से तो हमने यहाँ पर सस्पेक्टेड लिखा है। सेठ सस्पेक्टेड कि उस चोरी में उसके नौकरों का ही हाथ है, कि that his servants were involved in the theft. His servants यानी उसके नौकर, were involved in the theft, उस चोरी में मिले हुए हैं, उस चोरी में उनका हाथ है। That his servants were involved in the theft. Theft का मतलब होता है चोरी, क्योंकि थीफ का मतलब होता है चोर। लेकिन किसी ने भी अपना अपराध नहीं माना, किसी ने भी मतलब nobody, but nobody considered his crime, मतलब अपना जो दोष था, अपना अपराध था, वो किसी ने भी नहीं माना, कोई भी इसे अपने विचार में नहीं लाया, इसलिए हम इसको बोलेंगे considered. But nobody considered his crime. तब then सेठ अपने मित्र बीरबल के पास जा पहुंचा। Seth reached his friend Birbal. पहुंचना, ठीक है, रीच, और क्योंकि ये Sentence है पास्ट इंडेफिनिट से तो हम यहाँ पर रीच्ड लगाएंगे क्योंकि Verb की सेकंड फॉर्म यूज होगी। Seth reached his friend Birbal और उन्हें सारी बात कह सुनाई। यहाँ पर बात कह सुनाई का मतलब है उन्होंने उसे सारी बात बता दी। बताना को English में हम कहते हैं टेल, क्योंकि ये Sentence है हमारा पास्ट इंडेफिनिट से तो हम यहाँ पर Verb की सेकंड फॉर्म लगाएंगे। And told him the whole thing.
टोल्ड हिम उसे बताई द होल थिंग पूरी बात, पूरी कहानी। And told him the whole thing उसकी बात सुनकर आफ्टर हियरिंग that here यानी सुनना आफ्टर हियरिंग दैट उसकी बात सुनकर बीरबल सोच में पड़ गए। Birbal got into thinking got into thinking का मतलब है सोच में पड़ जाना। फिर उन्होंने चोर को खोज निकालने के लिए एक योजना बनाई। फिर देन अब ये Sentence हमारा पास्ट इंडेफिनिट से तो इसे सीक्वेंस वाइज बनाते हैं। उन्होंने ही बनाना, यह है verb he made a plan plan यानी योजना टू फाइंड द थीफ चोर को खोज निकालने के लिए। Then he made a plan to find the thief वह सेठ के साथ उसके घर जा पहुँचा। He accompanies Seth to his house मतलब वह सेठ के साथ उसके घर जा पहुँचा। अकम्पनीज मतलब उसके साथ, उसको कंपनी देकर, और सभी नौकरों को एक स्थान पर बुला लिया। बुलाने को हम कॉल भी कहते हैं और समन भी कहते हैं, ठीक है? And summons all the servants at one place summons all the servant सभी नौकरों को बुला लिया एट वन प्लेस एक स्थान पर। फिर वे तेज आवाज़ में उनसे बोले then he said to them in a loud voice बोलना यानी से ही क्योंकि ये Sentence है हमारा पास से तो हम सेड लगाएँगे यहाँ पर। Then he said to them फिर उसने उनसे कहा इन अ लाउड वॉइस तेज आवाज़ में, मुझे तो तुम लोग जानते ही हो, मैं किसी भी अपराधी को कभी नहीं बख्शता हूँ। You guys know मी तुम सब मुझे जानते हो। You know me no यानी जानना मी मतलब मुझे। मैं कभी भी किसी अपराधी को नहीं बख्शता हूँ। I never spare any criminal ये Sentence है हमारे प्रेजेंट इंडेफिनेट से। Okay I never spare any criminal spare यानी छोड़ देना, बख्श देना। I never spare any criminal मैं कभी किसी अपराधी को नहीं बख्शता हूँ। कभी नहीं, यानी नेवर पिछली रात लास्ट नाइट लास्ट यानी पिछली, आप इसे प्रीवियस भी बोल सकते हैं, रात यानी नाइट तुम्हारे मालिक की हवेली में डकैती पड़ी थी। क्योंकि इस Sentence में कोई सब्जेक्ट नहीं है तो हम इसकी शुरुआत करेंगे देयर से। देयर वॉज़ ए रॉबरी डकैती पड़ी थी। इन योर मास्टर्स मेंशन तुम्हारे मालिक की हवेली में। मास्टर के बाद जो हमने एप्रोस्ट्रॉफी एस लगाया ना, उसका मतलब है कि जो तुम्हारा मास्टर है, उससे संबंधित कोई चीज़, जो कि है मेंशन हवेली।
उनका विश्वास है, दे बिलीव, विश्वास यानी बिलीव, कि डकैती में तुम में से ही किसी का हाथ है। कि दैट वन ऑफ यू, तुम में से किसी एक, has a hand in the robbery, डकैती में हाथ है। One of you has a hand in the robbery, डकैती में तुम में से ही किसी का हाथ है। तुम में से जो भी गुनाहगार है, whoever is guilty of you, whoever का मतलब होता है तुम में से कोई भी, जो भी हो, is guilty of you, guilty यानी गुनाहगार, दोषी। Whoever is guilty of you, तुम में से जो भी गुनाहगार है वह खुद बाहर आ जाए। Come out on your own, come out मतलब बाहर आओ, ऑन योर ओन अपने आप, स्वयं। Come out on your own, वह खुद बाहर आ जाए। लेकिन कोई भी नौकर आगे नहीं आया। But none of the servants, none of the servants, कोई भी नौकर आगे नहीं आया। केम फॉरवर्ड, जब हमने नन लगा दिया सर्वेंट से पहले तो इसका मतलब है कोई भी। None of servants came forward, कोई भी नौकर आगे नहीं आया। फॉरवर्ड यानी आगे। तब बीरबल बोले, देन बीरबल सेड, कोई बात नहीं, नेवर माइंड। नेवर माइंड यानी कोई बात नहीं, कोई चिंता नहीं। मेरे पास असल चोर को खोज निकालने का एक रास्ता है। आई हैव मतलब मेरे पास, आई हैव अ वे एक रास्ता है, मेरे पास एक रास्ता है to find the real thief, असल चोर को खोज निकालने का। रियल थीफ यानी असली चोर, फाइंड यानी खोजना। I have a way to find the real thief. यह कहते हुए वे सभी नौकरों के हाथ में एक एक लकड़ी थमाकर बोले। ये कहते हुए, सेइंग दिस, वे सभी नौकर के हाथों में एक एक लकड़ी थमाकर बोले। He hand over each stick to the servants and say, he hand over, hand over यानी उनको एक एक लकड़ी थमाई, उनको इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी। He hand over each stick to the servant, सभी नौकरों के हाथ में एक एक लकड़ी थमाकर बोले एंड से, ये लकड़ियाँ कोई साधारण वस्तु नहीं है। दीज स्टिक्स यानी ये लकड़ियाँ आर नॉट ऑर्डिनरी ऑब्जेक्ट्स, कोई साधारण वस्तु नहीं है। ऑर्डिनरी यानी साधारण, नॉर्मल, ऑब्जेक्ट यानी वस्तु, ठीक है। These sticks are not ordinary objects, बल्कि इनमें जादुई क्षमता है। But they have magical abilities. Magical यानी जादुई, एबिलिटीज़ यानी क्षमता, योग्यता। But they have magical abilities.
इन सभी लकड़ियों की लंबाई बराबर है। ऑल these sticks, इन सभी लकड़ियों, आर इक्वल इन लेंथ, लंबाई में बराबर हैं। इक्वल इन लेंथ यानी लंबाई में बराबर, इक्वल का मतलब होता है बराबर, एक समान। All the sticks are equal in length, लेकिन कल सुबह तक, but by tomorrow morning, by tomorrow morning यानी कल सुबह तक, यहाँ पर बाई का मतलब है तक। चोर की लकड़ी को छोड़कर हर लकड़ी की लंबाई अपने आप दो इंच कम हो जाएगी। The length of every stick, हर एक लकड़ी की लंबाई, एक्सेप्ट द थीव्स वुड, चोर की लकड़ी को छोड़कर, एक्सेप्ट यानी उसको छोड़कर, उसके अलावा, चोर की लकड़ी के अलावा, will automatically be reduced by two inches. Automatically यानी स्वयं, अपने आप, automatically be reduced by two inches, अपने आप दो इंच कम हो जाएगी। क्योंकि ये Sentence हम बना रहे हैं फ्यूचर में, इसलिए हमने विल का भी यूज़ किया है। Will automatically be reduced by two inches. All these sticks are equal in length, but by tomorrow morning the length of every stick except the thief's stick will automatically be reduced by two inches. Reduce का मतलब होता है कम होना। कल मैं फिर आकर तुम सबकी लकड़ियाँ जांचूंगा। ठीक है, ये Sentence है फ्यूचर में, तो कल किसकी बात हो रही है? आने वाले कल की, जिसकी इंग्लिश होती है टुमारो। टुमारो मैं फिर आकर, I will come again, मैं फिर आऊँगा, to check all your wood, तुम सबकी लकड़ियाँ जांचने, जिसकी लकड़ी छोटी नहीं पाई जाती है। Whose stick is not found to be small, ठीक है, हुज स्टिक, हुज यानी जिसकी, जिसकी लकड़ी छोटी नहीं पाई जाती है, is not found to be small, वह खुद ब खुद चोर साबित हो जाएगा। It will automatically prove to be a thief. It will automatically, automatically यानी अपने आप, खुद ब खुद चोर साबित हो जाएगा। Prove to be a thief, साबित होना यानी प्रूव। अब तुम लोग जा सकते हो। Now you guys can go. Now अब, यू गाइस कैन गो, अब तुम लोग, अब तुम सब जा सकते हो। उस रात, दैट नाइट, सभी बेकसूर नौकर तो चैन की नींद सोए। बेकसूर नौकर यानी निर्दोष नौकर। All the innocent servants slept peacefully.
ऑल द इनोसेंट सर्वेंट्स, सभी बेकसूर नौकर, स्लेप्ट पीसफुली, आराम से चैन की नींद सोए। स्लेप्ट मैंने इसलिए लगाया यहाँ पर क्योंकि ये पास्ट इंडेफिनिट से है तो सेकेंड फॉर्म लगेगी स्लीप की, जो है स्लेप्ट। लेकिन चोर नौकर की नींद हवा हो गई थी। ये एक ईडियम है हवा हो जाना। इसको हम ट्रांसलेट करेंगे एक सिंपल शब्द में कि लो, लेकिन जो चोर नौकर था वो सो नहीं सका। बट द थीफ सर्वेंट, लेकिन चोर नौकर कुडंट स्लीप अ बिट, थोड़ा सा भी नहीं सो सका। उसने इस मुसीबत से बचने का एक रास्ता खोजा। And he found a way to escape from this trouble. He found a way, उसने एक रास्ता खोजा। फाउंड जो है वो फाइंड की सेकेंड फॉर्म है और क्योंकि हमने लगाई ये पास्ट इंडेफिनिट का Sentence है। ही फाउंड अ वे, उसने एक रास्ता खोजा to escape from this trouble, इस मुसीबत से बचने के लिए। बचना यानी escape, to escape from this trouble. उसने लकड़ी को दो इंच काट दिया। ये Sentence है पास्ट इंडेफिनिट से। He cut the wood two inches. काटना यानी कट, और कट की जो फॉर्म होती है Verb की वो सेकंड फॉर्म में भी कट ही रहती है। He cut the wood two inches. आप सोच रहे होंगे मैंने कहीं कहीं पर लकड़ी को स्टिक बोला है, कहीं कहीं पर वुड, उन दोनों का मतलब एक ही है, लकड़ी। उसने लकड़ी को दो इंच काट दिया। He cut the wood two inches. अगले दिन, द नेक्स्ट डे, ठीक है, नेक्स्ट यानी अगले दिन, वह उस लकड़ी को लेकर सेठ के घर जा पहुंचा। ही टुक दैट वुड, वह लकड़ी को लेकर एंड रीच्ड सेठ्स हाउस, और सेठ के घर जा पहुंचा। अब उसे पकड़े जाने की कोई चिंता नहीं थी। अब नाउ उसे पकड़े जाने की कोई चिंता नहीं थी। He had no concern, concern यानी चिंता, भय। ही हैड नो कंसर्न, उसे कोई चिंता नहीं थी अबाउट बीइंग कॉट, पकड़े जाने की। About being caught, being caught यानी पकड़ा जाना। कॉट जो है वो है कैच की सेकेंड फॉर्म जिसका अर्थ होता है पकड़ना। तब तक, बाय देन, बाई का यहाँ पर मतलब है तक, देन का मतलब है तब, ठीक है, तब तक बाय देन. बाकी नौकर भी पहुँच चुके थे। The rest of the servants had also reached, ठीक है, मतलब उस नौकर को छोड़कर बाकी जितने भी नौकर थे, the rest of the servants, बाकी नौकर हैड ऑल्सो रीच्ड, वो भी पहुंच चुके थे। हैड का हमने यहाँ पर इसलिए यूज़ किया है क्योंकि ये Sentence है पास्ट परफेक्ट से। ठीक नौ बजे बीरबल वहाँ गए। At exactly nine o'clock Birbal went there. At exactly nine o'clock, ठीक नौ बजे बीरबल वहाँ गए, वेंट देयर, वहाँ गए।
उन्होंने सभी नौकरों को अपनी लकड़ियों का निरीक्षण कराने का हुक्म दिया। तो इसे बनाएँगे Sentence के सीक्वेंस से। उन्होंने ही, क्योंकि ये एक से सिंगुलर पर्सन के लिए डिनोट कर रहे हैं ना हम, ही फिर है Verb हुक्म देना। He ordered all the servants, उसने सभी नौकरों को हुक्म दिया to get their wood inspected, अपनी लकड़ियों का निरीक्षण कराने के लिए। To get their wood inspected, inspected यानी निरीक्षण कराना। बाकी नौकरों की लकड़ियाँ तो पिछले दिन जैसी ही थीं। बाकी नौकर यानी the rest of the servants stick were the same as the previous day. The rest of the servants stick, जो बाकी नौकर की लकड़ियाँ थीं, वर द सेम, एक समान थीं एज द प्रीवियस डे, पिछले दिन की तरह। But the thief's wood became two inches shorter, लेकिन जो चोर की लकड़ी थी वो दो इंच छोटी हो गई, क्योंकि उसने वो काट दी थी ना। He pulled the same servant out of the line, ठीक है, उन्होंने उसी नौकर को पंक्ति से बाहर खींच निकाला। ही पुल्ड, उसने खींचा, द सेम सर्वेंट, उसी नौकर को out of the line, line से, पंक्ति से, ठीक है, आउट ऑफ द लाइन, पंक्ति से बाहर। He pulled the same servant out of the line, उन्होंने उसी नौकर को पंक्ति से बाहर खींच निकाला और सेठ से बोले, एंड स्पोक टू सेठ, स्पोक यानी बोलना, स्पोक टू सेठ, मित्र फ्रेंड, यही है चोर, दैट्स द थीफ। अब तुम इसे जो चाहो सजा दो, punish whatever you want. Now punish whatever you want. Well, this is the end of the video. If you like, then hit the like button and subscribe my channel for more informative and interesting video like this.